दोस्तों, हो सकता है कि dark web के बारे में आप ना जानते हो, बट dark web के बारे में आपने लाजमी सुना होगा कि dark web के ऊपर कौन कौन सी एक्टिविटीज़ होती हैं। किसी को मारना, किसी को टॉर्चर करना, किसी को हैक करना या तो फिर किसी को धमकी देना, बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, specially illegal activities dark web के ऊपर देखी जाए। बट दोस्तों, इन सब के चलते हुए क्या आपने ये चीज़ के बारे में सोचा है कि dark web के ऊपर रहते हुए आप किसी hacker को भी हायर कर सकते हैं? दोस्तों, सुनने में थोड़ा आपको अजीब लगेगा, लेकिन ये रियलिटी है कि dark web के ऊपर एक, दो या सौ लोग काम नहीं करते, बल्कि यहाँ पे एक मुकम्मल इंडस्ट्री बन चुकी है जो कि हैकर्स की इंडस्ट्री है और बहुत सारी इलीगल एक्टिविटीज़ डेली बेस के ऊपर देखी जाती हैं। टोटल एक्सप्लेनेशन के साथ, टोटल डिटेल के साथ आज के इस वीडियो में मैं आपको तमाम वो जानकारी देने वाला हूँ। हो सकता है यूट्यूब के ऊपर ये फर्स्ट वीडियो हो जिसने इस बारे में बात की है। तो आए जानने की कोशिश करते हैं आज की इस वीडियो में। हेलो गाइस, मैं हूं अदनान, आप देख रहे हैं Technical Ustadji यूट्यूब चैनल को। तो चलते हैं टेक्नोलॉजीज की दुनिया में।
सब्सक्राइब करें Technical Ustadji यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये समझा दूं कि ये video only for education purpose है, सिर्फ आपको समझाने के लिए, इसको किसी भी इलीगल काम में आपने यूज़ नहीं करना। दोस्तों, पहली चीज़ अगर हम देखें तो रेंट पे किसी hacker को हायर करने के लिए कैसा प्रोसीजर होता है, कौन से स्टेप्स होते हैं, कौन सी गाइडलाइंस को फॉलो अप करना पड़ता है और कहां पे जाके आपने उनका प्रपोजल जो है उसको फाइंड आउट करना है। तो आए इसके बारे में हम जानते हैं। दोस्तों, फॉर एग्जांपल के तौर पे आपने किसी और का इंस्टाग्राम हैक करवाना है, उसके पीछे रीज़न क्या है, इसके पीछे हम नहीं जाते। दोस्तों, dark web के ऊपर ईजीली आप किसी भी hacker को हायर कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे पेजेस हैं जहां पे हैकर्स का बायोडाटा लिखा होता है, जहां पे उनकी स्पेशलाइजेशंस लिखी होती हैं डिफरेंट फील्ड्स में, जिनको आप रीड आउट करने के बाद उनसे आप राब्ता कर सकते हैं। तो जैसे ही आप hacker को थर्ड पर्सन की टोटल इन्फॉर्मेशन देते हैं कि मैं इस अकाउंट को हैक करवाना चाहता हूं, और यहाँ पे शॉकिंग और सरप्राइजिंग बात यह है कि जब आपने उनको एक project दिया किसी भी अकाउंट का, तो वो आपसे सबसे पहले पैसे चार्ज नहीं करेगा, वो आपसे थोड़ा टाइम लेगा, एक हफ्ते का, दो हफ्ते का, उसके बाद वो आपसे दोबारा राब्ता करेगा और आपको कुछ सैंपल के तौर पे जिस अकाउंट को आपने हैक करवाना था उसकी कुछ स्क्रीनशॉट्स, कुछ ऑडियो मैसेजेस और फर्दर उसका डेटा आपके सामने सैंपल के तौर पे कुछ सेंड करेगा। अब दोस्तों, यहाँ पे बात आती है प्रूफ्स की। तो जब उसने दोबारा राब्ता किया तो उसने प्रूफ्स सेंड किए कि मैंने उस पर्सन का अकाउंट हैक कर लिया है, क्योंकि जो उसने स्क्रीनशॉट्स आपको सेंड किए, जो मैसेज आपको सेंड किए, वो आपकी कन्वर्सेशंस के हो सकते हैं, किसी और के हो सकते हैं, उसकी गैलरी की पिक्चर्स हो सकती हैं, जिसके बारे में आपको थोड़ा बहुत भावना हो सकता है। तो उसके बाद आप हंड्रेड परसेंट यकीन कर लेते हैं कि उसने अकाउंट को हैक कर लिया है। और अगर दोस्तों इससे थोड़ा सा और ऊपर जाएं तो बहुत सारे ऐसे केसेस भी सामने आए हैं कि जो अकाउंट हैक करवाने होते हैं उसका यूज़र नेम और पासवर्ड भी आपको सेंड कर दिया जाता है कि ये रहा पासवर्ड, ये रहा डेटा, और ये रही टोटल इंफॉर्मेशन उस अकाउंट की जिसको उस hacker ने हैक कर लिया है। जब वो आपको डेटा प्रोवाइड कर देगा उसके बाद वो अपनी पेमेंट की डिमांड करेगा, डिफरेंट डॉलर्स की डिमांड कर सकता है। वो फाइव डॉलर की भी कर सकता है, ट्वेंटी डॉलर्स की भी कर सकता है, फिफ्टी डॉलर की भी कर सकता है। और ये जो उसने चार्ज मनी के बारे में बात की है वो डिपेंड करता है उसके टाइम के ऊपर, कितना टाइम लगा, कितने दिन लगे, कितनी सर्च करनी पड़ी और कितनी देर बाद डेटा उसको रिटर्न हुआ। तो इसी हिसाब से उसके पैसे होते हैं जो वो चार्ज करता है। अब दोस्तों जब सामने वाला बंदा सेटिस्फाइड हो जाता है कि इसके पास अकाउंट है तो वो अकाउंट के बदले पेमेंट देता है। लेकिन दोस्तों जो hacker होता है वो पेमेंट किसी भी ऐसी एप्लीकेशन से नहीं लेता, ऐसी भी ट्रांजैक्शन से नहीं लेता जो कि आम एक पर्सन यूज करता है। hacker होता है वो bitcoin के जरिए ट्रांजैक्शन लेता है, वो किसी और मेथड के जरिए लेता है जो कि dark web में वैलिड हो। बेसिकली फ्रेंड्स जितनी भी dark web में पेमेंट्स एक्टिविटीज होती हैं वो क्रिप्टो करेंसीज में ही होती हैं, बिटकॉइंस में होती है, डिफरेंट और कॉइन्स में होती हैं। और ये काम हैकर्स इसलिए करते हैं कि उनको ट्रैक ना किया जाए कि वो कहाँ पे इस टाइम अवेलेबल है। दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी? अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है इस hacker के बारे में तो इस वीडियो को लाइक करें। इसके साथ मैं आपको एक और बात बताता हूं कि जब असेस दे देता है एक hacker उस पर्सन को जिसने अकाउंट हैक करवाया था, उसके बाद वो कहता है कि सर आपको मेरा काम कैसा लगा, आप काइंडली एक फीडबैक दें। इसके अलावा आप मेरी अगर और थोड़ी हेल्प कर सकते हैं तो आप मेरी जो प्रोफाइल है उसको शेयर करें अपने डिफरेंट फ्रेंड्स के साथ। अगर आप ये काम करते हैं तो जब आप नेक्स्ट कोई अपना काम करवाएंगे तो ट्वेंटी परसेंट मैं आपको ऑफ दूंगा। तो ये कितनी अमेजिंग बात है कि एक बंदा है इतनी अच्छी सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड कर रहा है। सो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर dark web के रिलेटेड कोई भी आपके माइंड में क्वेश्चन है या किसी और टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो देखनी है तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। इसके अलावा चैनल के ऊपर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। Thanks for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।